हेलो स्टूडेंट्स, देखिए रोज़ की तरह मैं फिर आपके लिए क्वेश्चंस लाया हूँ और आज आप अपना नॉलेज चेक करिए। आज चेक करिए आप कि आपका कंसेप्ट कितना क्लियर है, ठीक है। चलिए देखिए नीचे जो सेंटेंस लिखा है इसमें आपको बताना है कि कौन सा सेंटेंस इसमें करेक्ट है और कौन सा इसमें रॉन्ग है। पहला सेंटेंस है he is coward, coward C O W A R D coward. ये सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है, ठीक। ही इज कवर्डली, अगर ये करेक्ट है कि रॉन्ग है फिर ये बताइए करेक्ट है कि रॉन्ग है। ही इज ऑनेस्टली करेक्ट है कि रॉन्ग है। He is very coward, he is very coward right है कि रॉन्ग है। He is a very cowardly man right है कि रॉन्ग है। He is a very coward man right है कि रॉन्ग है, ठीक। मैं फिर से क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। He is coward, he is cowardly, he is honestly, he is very coward, he is a very cowardly man, he is a very coward man. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सेंटेंस करेक्ट है, कौन सा इसमें रॉन्ग है, ठीक। आप अपने कंसेप्ट को क्लियर करिए। चलिए इन्हीं सारे क्वेश्चन को जानने के लिए देखिए आज का वीडियो मेरे साथ। तो मैं हूं आपका योगेंद्र सर और स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Gyan Shikha English Classes. Students, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आज के वीडियो में आप चेक करिए कि आपका नॉलेज कितना है और अगर आपका नॉलेज है तो कोई भी टॉपिक अगर आप जानते हैं तो उसमें आपका कंसेप्ट कितना क्लियर है। जब तक आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा आप हर कदम पे कंफ्यूज होंगे। तो चलिए देखिए आज का वीडियो। देखिए एक हम लोग पढ़ रहे थे एडवर्ब, पीछे के वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा है एडवर्ब। एडवर्ब के लिए मैंने बताया कि एडवर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जो किसी वर्ब को क्वालिफाई करता है, किसी एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है या किसी एडवर्ब को क्वालिफाई करता है, ठीक। एडवर्ब वर्ब को क्वालिफाई करता है, एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है, एडवर्ब को मोस्टली ज़्यादातर इन्हीं को क्वालिफाई करता है। इसके अलावा एडवर्ब प्रीपोजिशन को भी करता है क्वालिफाई, कंजक्शन को भी करता है, कुल मिला के पांच को करता है, ठीक है। एक एडजेक्टिव होता है जो नाउन प्रोनाउन को करता है, लेकिन एडवर्ब वर्ब को, एडजेक्टिव को, एडवर्ब को, मतलब ऐसा वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई करे, एडजेक्टिव को क्वालिफाई करे या एडवर्ब को क्वालिफाई करे, वो एडवर्ब कहलाता है, ठीक है ना।
चलिए देखिए, ये पीछे अब जिन लोगों ने एडवर्ब का वीडियो नहीं देखा है वो चैनल पे जा कर के एडवर्ब के प्लेलिस्ट में सारा वीडियो पड़ा हुआ है, वहाँ से देखें, ठीक है ना। देखिए अब <clears throat> एडवर्ब बनाने के लिए पीछे की वीडियो में मैंने ये भी बताया कि एडवर्ब कैसे बनाते हैं, ठीक। वहाँ पे मैंने बताया कि एडवर्ब बनाने के लिए हम लोग एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं? एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ते हैं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए एक वर्ड है क्लेवर। क्लेवर का मतलब होता है चालाक, ये एडजेक्टिव है। क्या है? एडजेक्टिव है। ये एडजेक्टिव इसलिए है क्योंकि ये किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करेगा। किसको क्वालिफाई करेगा? किसी नाउन या प्रोनाउन को। क्लेवर वर्ब को क्वालिफाई नहीं करेगा, एडजेक्टिव को क्वालिफाई नहीं करेगा, एडवर्ब को क्वालिफाई नहीं करेगा। ये हमेशा या तो नाउन को या तो प्रोनाउन को। ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है क्योंकि ये केवल नाउन को क्वालिफाई करेगा या प्रोनाउन को क्वालिफाई करेगा। ये एडजेक्टिव को, वर्ब को, एडवर्ब को क्वालिफाई कभी नहीं करेगा, ठीक है ना। तो क्लेवर एडजेक्टिव, ब्यूटीफुल एडजेक्टिव, ठीक है। क्लेवर मतलब चालाक, ब्यूटीफुल मतलब सुंदर। अब आप इन दोनों में से क्या हैं आप खुद क्लियर कर लीजिए। अब चलिए, अगर हम इस एडजेक्टिव को एडवर्ब बनाना चाहें, ठीक, तो हमारे पास एक ऑप्शन है, उसमें एल वाई जोड़ दीजिए। तो क्लेवर में एल वाई जोड़ेंगे तो बन जाएगा क्लेवरली, ये एडवर्ब हो गया। ब्यूटीफुल में एल वाई जोड़ेंगे तो बनेगा ब्यूटीफुली, ये हमारा एडवर्ब हो गया। तो ये क्लेवर एडजेक्टिव है, क्लेवरली एडवर्ब है। ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है, ब्यूटीफुली एडवर्ब है। ये या तो वर्ब को क्वालिफाई करेगा, ठीक है ना, और ये या तो नाउन या तो प्रोनाउन को क्वालिफाई करेगा, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के कि अगर एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ दिया जाए तो क्या बनेगा? एडवर्ब, ठीक है ना। लेकिन याद रखिए, अगर कोई वर्ड है उसमें एल वाई लिखा है, जैसे स्लोली, ब्रेवली ऐसे लिखा ना, एल वाई लिखा है तो हम लोग की एल वाई जुटा है तो एडवर्ब है। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जहाँ भी एल वाई रहेगा वो एडवर्ब ही रहेगा, ये कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। एडजेक्टिव में एल वाई रहेगा तो एडवर्ब होगा, हर जगह नहीं, ठीक है ना। देखिए अब कैसे, अगर हम किसी नाउन में मान लीजिए एल वाई जोड़ते हैं, किसी नाउन में एल वाई जोड़ते हैं तो फिर वो एडवर्ब नहीं एडजेक्टिव बन जाएगा। देखिए मैं क्या कहा हूँ कि अगर हमको एडवर्ब बनाना है तो एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ देंगे, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी वर्ड में एल वाई जुटा है तो एडवर्ब ही होगा वो, ये कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। अगर एल वाई एडजेक्टिव में जुटा है तो एडवर्ब है, लेकिन एल वाई अगर नाउन में जुटा है तो वो एडजेक्टिव बन जाएगा। जैसे एक वर्ड होता है मैन, क्या होता है? मैन, ठीक है, ये मैन नाउन है, फ्रेंड, ये लिखा है फ्रेंड, क्या लिखा है? फ्रेंड, तो फ्रेंड क्या है? नाउन है, ठीक है ना। अब इस फ्रेंड में अगर एल वाई जोड़ दें तो बन जाएगा फ्रेंडली, मैन में एल वाई जोड़ देंगे तो बन जाएगा मैनली, ठीक है ना। ये दोनों आपका एडजेक्टिव हो गया, ठीक है ना। मैन क्या है? नाउन, एल वाई जोड़ दिए तो क्या बन गया? एडजेक्टिव। फ्रेंड क्या है? नाउन, इसमें एल वाई जोड़ दिए तो क्या बन गया? एडजेक्टिव। तो कुल मिला के देखिए क्लेवर है, एडजेक्टिव है, इसमें एल वाई जोड़े तो एडवर्ब बन गया। ब्यूटीफुल क्या है? एडजेक्टिव है, एल वाई जोड़े तो क्या बन गया? एडवर्ब। मैन क्या है? नाउन, एल वाई जोड़े तो क्या बन गया? एडजेक्टिव। फ्रेंड क्या है? नाउन, एल वाई जोड़े तो क्या बन गया? एडजेक्टिव, एडजेक्टिव, ठीक है ना। तो नाउन में एल वाई जोड़ेंगे तो एडजेक्टिव, एडवर्ब में एल वाई जोड़ेंगे तो एडवर्ब, ठीक है ना। फिर आगे देखिए, अब वर्ब बी का मतलब हुआ is am are was were, is am are was were. मैं यहाँ लिख देता हूँ, जैसे मान लीजिए बी है, बी से ही बनता है इज बनता है, एम बनता है, आर बनता है, वाज बनता है और वेयर बनता है, ठीक है ना। अब बी के ही ये इतने सारे रूप हैं। अब ये ऐसा वर्ब है कि इनका प्रयोग हम लोग मेन वर्ब के रूप में भी कर सकते हैं और हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी कर सकते हैं। अगर ये वर्ब के रूप में अकेले आएगा तो मेन वर्ब हो जाएगा, अगर इनके साथ कोई और वर्ब आ जाएगी तो फिर ये हेल्पिंग हो जाएगा। तो ये दोनों रूप में प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे देखिए मैं एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे मान लीजिए कहीं सेंटेंस में मैं लिख देता हूँ कि ही is playing, मान लीजिए लिख देता हूँ ही is playing, ठीक। अब यहाँ पे इज देखिए, हाँ की भी आगे जोड़ देता हूँ। चलिए देखिए ये सब्जेक्ट है, ठीक है ना, ये सब्जेक्ट है और ये आपका ऑब्जेक्ट है और ये वर्ब है। क्या है? वर्ब। प्ले मीन्स खेलना, ठीक। अब ये प्ले मीन्स खेलना, ये हमारा मेन वर्ब है। कौन सा वर्ब है? मेन वर्ब। आ इसके साथ में लिखा है इज, ये इज आपका हेल्पिंग वर्ब है, ठीक। इज के साथ एक और वर्ब दिया है प्लेइंग, इसलिए ये आपका हेल्पिंग वर्ब हो गया, ठीक। लेकिन अगर सेंटेंस में मान लीजिए अगर ये ना रहे, केवल इज रहे, जैसे लिख दें हम कि ही is a student, ठीक, स्टूडेंट। अब यहाँ इज देखिए अकेले, इसके साथ में कोई वर्ब नहीं है, दूसरा वर्ब, वर्ब का I N G form, verb का प्लेइंग, राइटिंग, ऐसा कुछ वर्ब नहीं है, ये अकेले है, ये मेन वर्ब है, ठीक। ये इज हेल्पिंग वर्ब है क्योंकि इसके साथ मेन वर्ब दूसरा है, ये इज मेन वर्ब है क्योंकि इसके साथ कोई और वर्ब नहीं है। तो मतलब यहाँ इज के साथ एक और वर्ब है, ये इज अकेला है। तो अगर किसी सेंटेंस में इज अकेला है तो फिर वो मेन वर्ब कहलाएगा। और जो केवल इज ही नहीं, is am are was were सबको कहा जा रहा है, ठीक है ना। और is am are was were अगर मेन वर्ब है तो मेन वर्ब में इसको हम लोग लिंकिंग वर्ब कहते हैं। क्या कहते हैं? लिंकिंग वर्ब, ठीक है, लिंकिंग वर्ब, ठीक है। तो देखिए is am are was were के साथ अगर कोई और वर्ब रहेगा तो ये हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा। Is am are was were अकेले रहेगा तो मेन वर्ब। अब मेन वर्ब में कौन सा वर्ब कहलाएगा? लिंकिंग वर्ब। कौन सा वर्ब? लिंकिंग वर्ब। और देखिए is am are was were linking verb होता है, लिंकिंग वर्ब को ही हम लोग कॉपुला कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉपुला कहते हैं। तो देखिए कि अगर अब ये तो बता दिया, अब हमको बताना क्या है कि अगर किसी सेंटेंस में बी मतलब is am are was were main verb के रूप में प्रयोग हो तो उसके बाद एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आ सकता है, ठीक है ना। एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आ सकता है। रुकिए, जैसे अगर किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट लिखा हो, सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब के रूप में is am are was were लिखा हो, क्या लिखा हो? Is am are was were, तो इनके बाद मतलब is am are was were main verb लिखा हो तो इनके बाद नाउन भी आ सकता है, इनके बाद प्रोनाउन भी आ सकता है, इनके बाद एडजेक्टिव भी आ सकता है, ठीक है ना। इनके बाद एडवर्ब भी आ सकता है। क्या आ सकता है? एडवर्ब भी। लेकिन एक एडवर्ब होता है adverb of manner, adverb of manner पीछे आपको पढ़ाया गया है, ठीक है ना। अब एडवर्ब ऑफ मैनर जा करके जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो जाके वीडियो पे पढ़ लें, ठीक है ना। देखिए एडवर्ब ऑफ मैनर होता है, तो एडवर्ब ऑफ मैनर का मतलब क्या हुआ कि ऐसा एडवर्ब जो कार्य के होने का ढंग बताता है उसी को एडवर्ब ऑफ मैनर कहते हैं, ठीक है ना। तो देखिए अगर किसी सेंटेंस में is am are was were का प्रयोग लिंकिंग वर्ब के रूप में किया गया है, मेन वर्ब के रूप में प्रयोग किया गया है, तो उनके बाद एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आएगा। एडवर्ब आ सकता है लेकिन एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आएगा। दूसरा एडवर्ब आएगा लेकिन एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आएगा। फिर से सुनिए, अगर किसी सेंटेंस में is am are was were का प्रयोग लिंकिंग वर्ब मेन वर्ब के रूप में किया है तो उसके बाद नाउन भी आ सकता है, प्रोनाउन भी आ सकता है, एडजेक्टिव भी आ सकता है, एडवर्ब ऑफ एडवर्ब भी आएगा लेकिन एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आएगा, ठीक है ना। देखिए बार बार कहते हैं कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, रटना नहीं चाहिए। ये एक बार आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ जाएगा तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, और अगर रट के चीज़ों को पढ़ेंगे तो फिर आप हमेशा कंफ्यूज होंगे। जब कोई नया क्वेश्चन आएगा तो तुरंत आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये करेक्ट होगा कि वो करेक्ट होगा, ठीक है। इसीलिए कहते हैं कि वीडियो को पूरा देखा करिए और बार-बार देखा करिए और स्किप करके मत देखिए, क्योंकि जितनी वीडियो आप देखेंगे कुछ न कुछ नई चीज़ इसमें ज़रूर आपको मिलेगी, ठीक है ना। तो अगर आपको नॉलेज से प्यार है तो वीडियो को आप पूरा देखिए, बार-बार देखिए। देखिए सी इज ए डॉक्टर, अब यहाँ इज अकेले लिखा है, इसका मतलब मेन वर्ब है, लिंकिंग वर्ब हो गया, इसके बाद नाउन है, सेंटेंस करेक्ट है। सी इज हैप्पी, इज अकेले है, मेन वर्ब है, लिंकिंग वर्ब है ये, इसके बाद एडजेक्टिव, सेंटेंस करेक्ट है, ठीक है ना।
फिर देखिए she is there, she is there, is अकेले लिखा है, मेन वर्ब है, लिंकिंग वर्ब है, इसके बाद एडवर्ब है। क्या है? एडवर्ब। लेकिन ये एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है। क्या है? एडवर्ब ऑफ प्लेस, क्योंकि स्थान बताएगा, इसलिए सेंटेंस करेक्ट है। अगर यही मैनर रहता तो ये गलत हो जाता, ठीक है ना। देखिए शी इज क्लेवरली, इज अकेले है, मेन वर्ब के रूप में लिखा है, लिंकिंग वर्ब है, ठीक। इसके बाद देखिए क्या दिया है, ये एडवर्ब है, क्योंकि क्लेवर एडजेक्टिव होता है, उसी में एल वाई जुटा है, तो ये एडवर्ब है। और कौन सा एडवर्ब है? एडवर्ब ऑफ मैनर। तो अगर is am are main verb है तो उसके बाद मैनर नहीं आएगा, ये सेंटेंस रॉन्ग है, ठीक है ना। उसी तरह से इज अकेले है, मेन वर्ब के रूप में लिखा है, ठीक, लिंकिंग वर्ब हो गया, तो इसके बाद ये क्या दे दिया? एडवर्ब, ठीक। एडवर्ब में क्या है? ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, इसीलिए सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट है, गलत है, ठीक है। चलिए, अरे वीडियो को आप लाइक तो करिए, लाइक करने में आप लोग कंजूसी मत करिए, लाइक कमेंट दिल खोल के करिए, ज़्यादा से ज़्यादा करिए, ठीक। अब देखिए <clears throat> ये देखिए, हम माइजर, माइजर क्या है? नाउन, ठीक है। माइजर क्या है? नाउन। अब आपके सारे क्वेश्चंस का जवाब मिलना शुरू होगा। माइजर नाउन है, इसमें एल वाई जोड़ेंगे माइजरली एडजेक्टिव। फादर नाउन है, इसमें एल वाई जोड़ेंगे फादरली एडजेक्टिव। कवर्ड नाउन है, क्या है? नाउन है। आपके क्वेश्चंस का जवाब यहीं पे मिलेगा, ठीक है। कवर्ड क्या है? नाउन है, इसमें एल वाई जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? एडजेक्टिव। मदर क्या है? नाउन है, एल वाई जोड़ेंगे क्या बन जाएगा? एडजेक्टिव। मैन क्या है? नाउन है, एल वाई जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? एडजेक्टिव। फ्रेंड क्या है? नाउन है, इसमें एल वाई जोड़ेंगे क्या बन जाएगा? एडजेक्टिव। तो नाउन में एल वाई जोड़ेंगे तो एडजेक्टिव बनेगा, एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ेंगे तो एडवर्ब बनेगा, ठीक है ना। अब आपके सारे प्रश्नों का जवाब आपको देखिए एक तरफ से मिलना शुरू होगा। तो पहले आप क्वेश्चन देखिए। अब मान लीजिए ये एग्जाम्पल है आपके सामने, लिखा ही इज माइजर, सेंटेंस आप बताइए करेक्ट है कि रंग, ये सारा सेंटेंस यही चेक करना है, ठीक है। ही नहीं, Mohan is miser, sorry Mohan is miser, sentence correct है कि रॉन्ग है। तो देखिए <clears throat> ये माइजर क्या है? नाउन है, ठीक है। अभी ऊपर बताएं कि is am are was were के बाद नाउन आ सकता है, नाउन दिया है, इसका मतलब सेंटेंस करेक्ट है, ठीक है ना, सेंटेंस करेक्ट है, ठीक। आपका सोच पहली बार एकदम सही निकला कि ये सेंटेंस करेक्ट है, बहुत सही आप सोचे हैं, लेकिन आप लोग एक नंबर के बेवकूफ़ हैं। ये नाउन है, नाउन के पहले क्या चाहिए? आर्टिकल चाहिए। ये सेंटेंस गलत है, इनकरेक्ट है। ये सही तब होगा जब यहाँ आर्टिकल लगेगा, डिटर्मिनर, ठीक है ना। और आर्टिकल या तो ए एन द, तो ये लगाइए ए, अब ये सेंटेंस करेक्ट हो गया, ठीक। कॉमन नाउन बिना आर्टिकल का नहीं लिखा जाएगा, ठीक है ना। फिर आ जाइए, Mohan is very miser, Mohan बहुत कंजूस है, सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है, बताइए, सोचिए।
हम्म, ये वाला सेंटेंस करेक्ट है, ये वाला अब की आप लोग सही सोचे हैं, ठीक है ना, अब की आप लोग सही सोचे हैं, ये वाला सेंटेंस करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Mohan is very miserly. Hello, पीछे आइए, ये करेक्ट नहीं है, रॉन्ग है, ये रॉन्ग है। अब कैसे रॉन्ग है देखिए, ये क्या लिखा है, मोहन इज वेरी माइजर। आज तक बोलते आए हैं, इससे मतलब नहीं है कि जो आपने कह दिया वो सही है, ठीक। आप इसीलिए कहते हैं कि वीडियो को आप पूरा देखिए और बार-बार देखिए और स्किप मत करिए, तब आपको हर वीडियो में कुछ न कुछ नई चीज़ मिलेगी। देखिए ये क्या है, माइजर नाउन है, क्या है, नाउन। और वेरी क्या है, एडवर्ब है। पहले से आपको पता है वेरी क्या है, एडवर्ब है। जैसे लिखते हैं कि ही रैन वेरी फास्ट, ठीक है ना, वेरी फास्ट। एडवर्ब का सारा वीडियो आप लोग रिवाइज करिए, ठीक। देखिए वेरी क्या है, ये एडवर्ब, फास्ट भी एडवर्ब है, ये भी एडवर्ब। फास्ट इसलिए एडवर्ब है क्योंकि रैन को क्वालिफाई कर रहा है, और वेरी इसलिए एडवर्ब है क्योंकि ये इस फास्ट एडवर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। तो वेरी क्या होता है, एडवर्ब। तो ये एडवर्ब है। एडवर्ब किसको क्वालिफाई करता है, या तो वर्ब को क्वालिफाई करेगा, किसको, वर्ब को, या तो एडजेक्टिव को, और या तो एडवर्ब को। इसी ना, तो माइजर ना तो वर्ब है, ना एडजेक्टिव है, ना एडवर्ब है। बात आए समझ में। वेरी क्या है, एडवर्ब। ये किसको क्वालिफाई करेगा, या तो वर्ब को, या तो एडजेक्टिव को, या तो एडवर्ब को। तो माइजर वर्ब है नहीं, एडजेक्टिव है नहीं, एडवर्ब है नहीं, इसका मतलब ये सेंटेंस हमारा अब रॉन्ग हो गया, ठीक है ना। अगर ये एडवर्ब होता तो ये सही, ये सही हो जाता, वेरी के कारण गलत हो जा रहा है, ठीक है ना। चलिए देखिए अब यहाँ आ जाइए, he is very miserly, he is very miserly, इसको बताइए सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है, वेरी माइजरली, ठीक, कंफ्यूज मत होइए, आगे आइए। देखिए ये सेंटेंस हम चेक करते हैं, माइजर में एल वाई जुटा है, माइजर क्या है, नाउन है, माइजर क्या है, नाउन है, और माइजर नाउन है, नाउन में एल वाई जुटा है। और अभी बताए हैं कि अगर किसी नाउन में एल वाई जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, एडजेक्टिव। तो माइजरली एडजेक्टिव हो गया, क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, ठीक है ना। अब वेरी क्या है, एडवर्ब है, एडवर्ब किसको क्वालिफाई करता है, एडजेक्टिव को, ये इसको क्वालिफाई करेगा, ठीक, ये सेंटेंस करेक्ट हो गया, ठीक है। फिर आ जाइए, Mohan is a very miserly man. अब बताइए सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है। चलिए देखिए, मोहन यहाँ तो मोहन यहाँ तक तो सही है, ठीक है। ये, ये नाउन है, नाउन के लिए आर्टिकल चाहिए, इसके लिए सही हो गया, ठीक है। माइजरली क्या है, माइजर नाउन है, माइजरली एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव किसको क्वालिफाई करेगा, नाउन को, तो नाउन दिया है, इसका मतलब यहाँ तक सही हो गया। वेरी क्या है, एडवर्ब है, एडवर्ब किसको क्वालिफाई करेगा, एडजेक्टिव को, एडजेक्टिव आपका यहाँ दिया हुआ है, इसका मतलब ये भी सही है, ठीक है ना। देखिए ये वेरी एडजेक्टिव को क्वालिफाई करेगा। तो इसमें जब एडजेक्टिव है ही नहीं तो किसको क्वालिफाई करेगा? ये वेरी वर्ब को क्वालिफाई करेगा। तो यहाँ वर्ब है ही नहीं है, ठीक है ना? ठीक, ये वेरी एडवर्ब को क्वालिफाई करेगा, एडवर्ब है ही नहीं है, ठीक है। चलिए आ जाइए अब यहाँ जे Mohan is a miserly man. अब बताइए सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है? Mohan is a miserly man, ठीक। तो देखिए Mohan is a miserly man, तो Mohan is a miserly man, तो यहाँ तक तो ठीक ही है, मैन नाउन है, इसके लिए आर्टिकल लगा है भी ठीक है। माइजरली क्या है? एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव किसी नाउन को क्वालिफाई करता है, नाउन दिया है, ये भी करेक्ट है, ठीक है। कारण जानिए, रटिए मत कि ये बचपन में एक शब्द सुना था, ठीक, इसलिए ये हमारा सेंटेंस करेक्ट है या रॉन्ग है। चलिए, Mohan is a miser man, Mohan is a miser man. अब बताइए सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है, ठीक है ना, माई, ठीक। अब देखिए ये सेंटेंस हमारा क्या है? रॉन्ग है। क्या है? रॉन्ग है। देखिए माइजर क्या है? नाउन। ये क्या है? नाउन। दो नाउन एक साथ नहीं आते हैं, दो नाउन एक साथ नहीं आते हैं। ये नाउन है तो इसको एडजेक्टिव होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? एडजेक्टिव। देखिए ये ऊपर क्यों सही हुआ है, ये सेंटेंस और ये सेंटेंस मैच कराइए। Mohan is a miserly man, man noun है, ये एडजेक्टिव है, अब वही सेम तो ये लिखा है, ठीक। तो यहाँ एडजेक्टिव किसको क्वालिफाई करेगा? नाउन को। नाउन दिया इसलिए सही है। और यहाँ नाउन नाउन को क्वालिफाई नहीं करता है, नाउन नाउन को क्वालिफाई नहीं करता है, तो दो नाउन एक साथ नहीं आते, इसलिए सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट है, ठीक है ना। अब अगर किसी को वो लग रहा है, मान लीजिए किसी को अब भी कन्फ्यूजन लग रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, तो जहाँ जहाँ माइजर लिखा है, ठीक, माइजर जहाँ जहाँ लिखा है माइजर, यहीं पे आप फ्रेंड लिख करके चेक कर लीजिए, फ्रेंड, ठीक है ना। जहाँ जहाँ माइजरली लिखा है, माइजरली, यहाँ पे आप लोग फ्रेंडली लिख करके चेक कर लीजिए, अपने आप पता चल जाएगा, ठीक है। माइजरली या माइजर अजीब लग रहा है क्योंकि इसको हम लोग ज़्यादा यूज नहीं करते हैं, आप फ्रेंड फ्रेंडली ज़्यादा यूज करते हैं, तो आप करके देख लीजिए। देखिए अब यहाँ पे चेक करिए, Mohan is a miser, Mohan is a miser. अब यहाँ पे Mohan is a friend, sentence correct है, ठीक है ना। सेंटेंस क्या है? करेक्ट है, ठीक है। चलिए फिर देखिए, Mohan is very friend, Mohan is very friend होता है? नहीं, गलत, ठीक है। मोहन इज वेरी फ्रेंडली ये होता है, ठीक है ना। Mohan is a very friendly man, Mohan is a very friendly man, ठीक है ना, ये होता है। Mohan is a friendly man, ठीक, ये भी होता है, ठीक। Mohan is friendly, Mohan is friendly, बताइए Mohan is Mohan is friendly, ये नहीं बताएँ क्या लग रहा है, ये छूट गया लग रहा है, ठीक है। फ्रेंड जैसे देखिए मोहन इज माइजरली, ठीक है ना, तो is am are was were है, तो इसके बाद हम लोग एडजेक्टिव लिखते हैं, माइजरली एडजेक्टिव, इसलिए करेक्ट है। मोहन इज फ्रेंडली, ये भी करेक्ट है। फ्रेंडली का मतलब होता है कि वो उसका व्यवहार मतलब फ्रेंडली है, दोस्तानापूर्ण है, ठीक है। Mohan is a miser man, Mohan is a friend man, friend man होता है, फ्रेंड मैन नहीं होता है, फ्रेंड बॉय नहीं होता है, फ्रेंड गर्ल नहीं होता है, दो नाउन एक साथ नहीं आएंगे, ठीक है। ये जो मैं बताया हूँ कि नाउन माइजर के जगह पे फ्रेंड या फ्रेंडली रख के देख लीजिए, इस सेंटेंस को एक बार आप रफ पे लिख लीजिए और फिर आप उस रफ पर उ-, उसी के बगल में, ठीक, दूसरे पेज पर माइजर को फ्रेंड से, माइजरली को फ्रेंडली से रिप्लेस करके लिख करके आप स्वयं देखिए, अपने आप आपको पता चल जाएगा, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ आप पहले से जानते हैं वो हमेशा सही ही हो, बहुत ऐसा चीज़ है जो हम लोग गलत पढ़ते हैं या गलत बोलते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, मोहन इज एक्सट्रीमली माइजरली, बताइए सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ तक तो सही है। अब ये माइजरली क्या है, ये एडजेक्टिव है, क्या है, एडजेक्टिव, और एक्सट्रीमली एडवर्ब है, क्या है, एडवर्ब। एडवर्ब किसको क्वालिफाई करता है, एडजेक्टिव को, एडजेक्टिव दिया है, सेंटेंस हमारा करेक्ट है, ठीक है ना। He is honestly, he is honestly, ये रॉन्ग है, क्योंकि देखिए ये इज क्या है हमारा मेन वर्ब, और ऑनेस्ट क्या होता है, ऑनेस्ट एडजेक्टिव होता है, और एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, एडवर्ब, क्या बन जाएगा, एडवर्ब। तो ये एडवर्ब है, और एडवर्ब में ये मैनर है, क्या है, मैनर, और is am are was were अगर मेन वर्ब है तो उसके साथ मैनर नहीं आता, ठीक, इसलिए इनकरेक्ट है, ही इज ऑनेस्टली इनकरेक्ट है, ठीक है ना। चलिए अब आपके से जो मैं क्वेश्चन किया हूँ वो उसका आंसर देख लीजिए। चलिए बाप से बार बार रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप कोई भी वीडियो आती है पूरा देखा करिए, स्किप मत करिए, क्योंकि हर वीडियो में कुछ न कुछ नया चीज़ आपको ऐसा मिलेगा जो आप पहले नहीं पढ़े होंगे या लगेगा कि हाँ ये हम नहीं जानते थे। चलिए देखिए, ही इज कवर्ड, ठीक है, तो कवर्ड क्या है, नाउन है। कवर्ड क्या होता है, नाउन। तो पहले मैं बता देता हूँ कि कवर्ड हमारा नाउन है, क्या है, नाउन है, ठीक। और इस कवर्ड में जब हम एल वाई जोड़ते हैं कवर्डली, तो नाउन में एल वाई जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, एडजेक्टिव, ठीक। अब आप देखिए ही इज कवर्ड, तो कवर्ड क्या है, नाउन। नाउन के लिए क्या चाहिए, आर्टिकल चाहिए। आर्टिकल यहाँ दिया है नहीं, इसीलिए सेंटेंस का गलत है, रॉन्ग है, ठीक है ना। इसको करेक्ट अगर करना हो तो यहीं पे ए लिख दीजिए, अभी करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
देखिए he is cowardly, cowardly क्या है? एडजेक्टिव। कवर्डली क्या है? Adjective. Is am are was were main verb के रूप में लिखा है तो इसके बाद एडजेक्टिव आता है, correct. He is honestly, he is honestly, ये रॉन्ग है, अभी ऊपर बताएँ क्यों, क्योंकि is am are was were है तो इसके बाद एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं आएगा, ये एडवर्ब ऑफ मैनर है। अगर ये प्लेस रहता तो सही हो जाता, ठीक है ना, मैनर नहीं आता है, ठीक। कब? जब is M R अकेले रहेगा वर्ब के रूप में तब, ठीक। देखिए he is very coward, he is very coward, अब सेंटेंस करेक्ट है कि रॉन्ग है? देखिए तो he is very coward, coward क्या है? नाउन है, क्या है? नाउन। अब वेरी क्या है? एडवर्ब। एडवर्ब नाउन को क्वालिफाई करता है? नहीं, एडवर्ब नाउन को क्वालिफाई नहीं करता है, ठीक है ना। किसको क्वालिफाई करता है? या तो एडजेक्टिव को, या तो वर्ब को, या तो एडवर्ब को। दिया क्या है? नाउन, इसलिए सेंटेंस रॉन्ग हो गया, ठीक है ना। अब ये, ये सही कब होता? अगर यही एडजेक्टिव रहता तो सही हो जाता। इसी में अगर एल वाई जोड़ दें, कवर्डली कर दें तो एडजेक्टिव बन जाएगा और ये एडवर्ब एडजेक्टिव को क्वालिफाई करेगा, सही हो जाएगा। मतलब he is very coward wrong है, he is very cowardly correct है, ठीक है। फिर ये देखिए he is a very cowardly man, ठीक, he is a very cowardly man, तो मैन क्या है? नाउन। इसके लिए क्या चाहिए? आर्टिकल दिया हुआ है। कवर्डली क्या है? एडजेक्टिव है, ठीक। कवर्ड नाउन है, कवर्डली एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव किसको क्वालिफाई करेगा? नाउन को। नाउन दिया है, ये, ये भी सही है। बच क्या गया? वेरी। वेरी क्या है? एडवर्ब। एडवर्ब किसको क्वालिफाई करता है? एडजेक्टिव को। एडजेक्टिव आपका यहाँ दिया है, इसलिए भी करेक्ट है, ठीक है ना। He is a very coward man, अब इसको देखिए तो he is a very, यहाँ तक सही है, मैन नाउन है, आर्टिकल लगा है, ये भी सही है। कवर्ड, अब देखिए ये भी नाउन है और ये भी नाउन है, दो नाउन एक साथ नहीं आते, ठीक है ना, इसलिए ये हमारा रॉन्ग हो गया, ठीक। वेरी क्या है? एडवर्ब है। एडवर्ब किसको क्वालिफाई करेगा? एडजेक्टिव को। एडजेक्टिव दिया ही नहीं है, इसलिए सेंटेंस रॉन्ग है, ठीक। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अपने प्रश्नों का जवाब मिल गया। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, वास्तव में पसंद आया हो, तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक, अपने सारे ग्रुप में, अपने दोस्तों में सबको शेयर और सब्सक्राइब कराइए, ठीक है। और आपसे बार बार रिक्वेस्ट है कि आप किसी भी चीज़ को रटिए नहीं, ठीक, आप नॉलेज के लिए पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, नॉलेज इकट्ठा करिए, आपके ज़िंदगी में बहुत काम आएगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Gyan Shikha English classes. Thank you.